Students, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. Student, today we will learn about Pott's Spine, जो कि मैंने मेडिकल सर्जिकल में से लिया है सेकेंड ईयर की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम देखेंगे Pott's Spine होता क्या है और वो क्यों होता है, उसके नेम क्या होते हैं, कॉजेज़ क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं और उसके ये सारा हम इसमें पूरा डिटेल देखेंगे। ओके, तो जो नए व्यूअर्स हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें चैनल को, Mind Heist Nursing को, और उसकी सारी वीडियो को सर्च करके देखिए। आपके मतलब की कोई वीडियो है तो आप नोट्स बना लीजिए, क्योंकि उन सभी में इसी तरीके से नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं और उनको एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, जिससे कि आप उसे अपने नोट्स बुक में बना लीजिए, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट बनाइए उसको और उसको लर्न करिए विद the help of ये वीडियो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is Pott's disease? Okay, Pott's disease जो होती है वो है Pott's spine is also known as tuberculosis, ठीक है। ये जो है ट्यूबरक्लोसिस है, यानी कि स्पाइन की ट्यूबरक्लोसिस भी आप इसको समझ सकते हैं, tuber tuberculosis in spinal cord and spinal vertebral joint. तो ये जो होती है, एक तो ये देख लीजिए स्पाइन ये है, आप देख पा रहे होंगे ये स्पाइन है, और इसी की जो ये जो इसकी जो वर्टिब्रा बॉडी है, इसी में ये जो बोन्स होती हैं, जो वर्टिब्रा होती हैं बॉडी बॉडी की इसकी, इन्हीं के बीच में ये जो होता है, या तो ये पोस्ट एंटीरियर या पोस्टीरियर या सेंट्रल, यहाँ कहीं से भी ये जो होता है कॉज हो जाती है। तो मैं आगे उसको आपको बताऊंगी कि ये कैसे कॉज होती है, ठीक है। तो ये जो होती है spinal cord disease occur when the micro mycobacterium tuberculosis are reach in the spinal cord. जब ये माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के वजह से, जैसे आपने देखा होगा ट्यूब जो ट्यूबरक्लोसिस होती है, आपको जैसे मालूम है कि वो इसके जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस होता है, ट्यूबरकल जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के वजह से फैलती है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि इसी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो होता है स्पाइन में जब पहुंच जाता है और स्पाइनल कॉर्ड को क्या करता है, इफेक्ट करता है, तो ये वहाँ पे भी फिर इसी की वजह से कॉज होती है। तो इसको क्या बोलते हैं, it is also called, इनको क्या क्या बोला जाता है, spinal tuberculosis, tuber tuberculosis spondylitis और Pott's carried caries and David disease and Pott's curvature, ये सारे इसके नेम है Pott's Spine के, ठीक है। कुछ भी आ जाए तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो यही बात हो रही है इसी की, ठीक है। जो पॉट्स डिजीज होती है वो उसमें क्या होता है कि जो बोन ट्यूबरक्लोसिस का सबसे कॉमन साइट होती है, यानी कि जो ये जो पॉट्स डिजीज है इसमें क्या होता है कि जो बोन होती है, बोन की एक डिजीज होती है, ठीक है। तो बोन क्या होता है, कॉमन साइट होता है ट्यूबरक्लोसिस का, ठीक है। तो मेनली जो होता है ये हिप और नीज में ज़्यादा अफेक्टेड होता है, ठीक है। और जो lower thoracic and upper lumbar vertebra, ठीक है, लोअर थोरेसिक हो गया और अपर लंबर वर्टिब्रा होता है, तो वहाँ का जो एरिया होता है ज़्यादा प्रोन होता है इस डिजीज़ के अफेक्ट होने के लिए, ठीक है, यानी कि वहाँ पर ये ज़्यादा मिलती है, ठीक है। और it it is name after Percival Pott's, इसके जो नेम है वो पर्सिवल पॉट्स के नाम से इसका पड़ा है, जो कि लंदन के एक सर्जन थे और ट्रेंड थे ट्रेंड वो कहाँ से थे, बार्ट से, ठीक है। तो इसके जो हम अगर इटियोलॉजी की बात करें तो इटियोलॉजी में क्या होता है, सबसे पहले तो वही है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, जो अभी हमने देखा था, mycobacterium tuberculosis is the main organism of the, uh, Pott's spine. And spread किसके थ्रू होता है, लिम्फेटिक और हेमेटोजीनियस, मतलब ब्लड के थ्रू और लिम्फेटिक सिस्टम के थ्रू ये क्या होता है, स्प्रेड होता है ये, ठीक है। और ये हमारे स्पाइन तक पहुँच जाता है, ठीक है। और इसमें क्या देखने को मिलता है, कॉमनली एसोसिएटेड विथ, अ, जो होती है डिबिलिटेटिंग, अ, डिजीज़ होती है, मतलब जो, अ, इम्यून सिस्टम को जो कमज़ोर करने वाली जो डिजीज़ेज होती हैं वो उसके साथ ये देखने को मिलती है। अगर उनको ये वाली प्रॉब्लम है तो भी ये कॉज हो सकता है, जैसे कि एड्स हो गया, ड्रग एडिक्शन हो गया, अल्कोहल हो गया, तो उनका इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है ना, तो इसकी वजह से भी ये, अ, जो होता है जल्दी से वो क-, उससे फाइट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो ये आप देख रहे होंगे, ये आप, मैं आपको आगे की स्लाइड में भी दिखाऊंगी। तो आप ये देख लीजिए, ये जो स्पाइन, स्पाइनल कॉर्ड है, तो ये जो, जो ये देखिए आप, ये इसका पोस्टीरियर एरिया है, ठीक है, और ये इसका जो होता है एंटीरियर पार्ट है, ये याद रख लीजिए, ठीक है। ये, ये लेमिना वगैरह जहाँ पर है, ये हो गया पोस्टीरियर, ये हो गया एंटीरियर, जहाँ पर कि ये रिब जो होती है एक दूसरे से जो होती है वो कनेक्टेड होती है ना, ये जो पोस्टीरियर पार्ट है ये, ठीक है। और इन दोनों के बीच में ये जो वर्टिब्रा है, इनके बीच में क्या होता है, ये, अ, डिस्क होती है, ठीक है, ट्यूब जो कि वर्टिब्रल डिस्क बोलते हैं। एक बार और देख लीजिए आप, ये है स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है। अब इसके जो ये हो गया ऊपर वाला जो हो गया वो, वो आ, आप देख पा रहे हैं, ये जो ऊपर वाला हो गया सर्वाइकल रीजन हो गया, जो कि ए, जो कि अब इसमें पूरा डिटेल एनाटॉमी तो मैं नहीं बताऊंगी, जो टाइम ज़्यादा हो जाएगा। वन से लेके सी तक का, आ, मतलब जो होती है वन, सी वन से सी, सी सेवन तक का सर्वाइकल हो गया, और टी वन से टी ट्वेल्व तक का थोरेसिक रीजन हो गया, ठीक है। तो मैंने बोला कि ये जो थोरेसिक रीजन है इसका लोअर, ये जो होती है लोअर थोरेसिक रीजन, और ये जो लंबर वर्टिब्रा है ये ऊपर वाला, इसका जो ऊपर वाला यानी कि एल वन और एल फाइव तो लंबर हो गया, और ट्वेल्व तक का, वन से लेकर ट्वेल्व तक का थोरेसिक कर्व हो गई, और उसके बाद जो हो गया ये पेल्विक कर्व हो जाता है। तो कहने का मतलब है ये, ये वाला जो एरिया होता है ये ज़्यादा प्रोन होता है इसके लिए, ठीक है। अब एक चीज़ और देख लीजिए यहाँ पे, फिर आपको आगे स्लाइड में काम आएगा। ये हो गया सिस्टर्ना, सिस्टर्ना काइली। तो ये सिस्टर्ना काइली इसको जो होती है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बहुत सारा जो होता है यहाँ पे नोड्यूल्स, नोड्स और क्या नाम है ये जो लिम्फेटिक सिस्टम ज़्यादा, अ, मोबाइल है, मतलब ज़्यादा यहाँ पे एक्टिवेट है, यानी कि जहाँ, जहाँ पर ज़्यादा उसका काम हो रहा, फंक्शन हो रहा, तो वो अगर जो माइक्रोबैक्टीरिया यहाँ तक पहुँच जाएगा तो यहाँ से ये देखिए ये इसके नज़दीक है, इसलिए आप देख पा रहे हैं ये जो है स्पाइन है, तो स्पाइनल कॉलम के ये नज़दीक होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पे जल्दी से ये स्प्रेड होगा। तो मैं अभी आपको फिजियो, पैथोफिजियोलॉजी में बताऊंगी, ये तो आप जस्ट थोड़ा सा आपको बताया क्योंकि ये नाम पैथोफिजियोलॉजी में आने वाला है। अब हम देखेंगे पैथोफिजियोलॉजी। तो पैथोफिजियोलॉजी में क्या होता है, due to, due to aetiological factor mycobacterium tuberculosis हो गया ऑब्वियसली, ठीक है, उसका जो एटियोलॉजिकल फैक्टर है। तो बेसिली कहाँ पहुँच जाती है, जो फाइनेस्ट जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं, जो फाइन ब्रोंक्यूल्स होती हैं बिल्कुल वहाँ पहुँच जाती हैं और क्या करती हैं, inflammatory reaction occur with the polymorph nuclear leukocyte, उसके साथ वो जो है <clears throat> इन्फ्लामेटरी रिएक्शन करती हैं, ठीक है, वहाँ पे पहुँच के, जो कि कहाँ पे पहुँची थी मैंने बोला, जो फाइनेस्ट ब्रोंक्यूल तक पहुँचती है और इन्फ्लामेटरी रिएक्शन कर रही पॉलीमॉर्फ न्यूक्लियर लिम्फोसाइट के साथ उसका रिएक्शन हो जाता है, होता है। देन फिर ये क्या होती है, जो bacilli enter in the lymphatic and blood, उसके बाद ये लिम्फेटिक एंड ब्लड स्ट्रीम तक पहुँच जाता है, बेसिली पहुँच जा रही है और मे बी कैरी, उसके बाद क्या करती है, carried to the different parts of the body, और फिर यहाँ से ही वो डिफरेंट पार्ट्स में बॉडी के पहुँच जाती है, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था, ठीक है। और फिर उसके बाद बेसिली रीच इन द, ये देखिए आप, thoracolumbar spine because of excessive mobility of the region. अब ये थोरेको लंबर जो स्पाइन है वहाँ पे पहुँच जा रही क्योंकि वो ज़्यादा मोबिल मोबिलिटी वाला एरिया है और जो region proximity of the cisterna chyli, जो मैंने आपको अभी दिखाया था सिस्टर्ना कैली, ये देखिए आप, ये वाला, ये ज़्यादा मोबिलिटी वाला एरिया होता है और जो सिस्टर्ना जिस जो सिस्टर्ना कैली होती है वो ये इसके नज़दीक होती है स्पाइनल कॉर्ड के। तो यहाँ पर ये जो स्पाइन होती है, स्पाइनल कॉलम जो होता है उसके नज़दीक होने की वजह से ये जल्दी से यहाँ पे कॉज हो जाएगा। ये हमारे जो ब्लड सिस्टम है, जो हमारा ब्लड स्ट्रीम है और जो हमारी लिम्फ है उसके थ्रू ये स्प्रेड होता है, ठीक है। तो ये है इसका जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। Then bacilli lodge in the जो contiguous area of the two adjacent, और ये जो बेसिली होती है, जो कंटीजियस एरिया होता है, ये इसका जो दो इसके बीच का जो स्पेस होता है, जो इसका बॉर्डर होता है, ये यहाँ तक पहुँच जाती, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा कि जो granulomatous inflammatory result in the erosion of the margin of the this vertebra. अब ये यहाँ पे पहुँची है तो क्या होगा कि ये जो ग्रेन्युलोमोटस का मतलब होता है ये स्मॉल जो आ, उसके जो स्मॉल इन्फ्लामेटरी रीजन जो होता है, तो यहाँ पर अब स्मॉल इन्फ्लामेटरी रीजन आप देख पा रहे हैं, ये देखिए इंफ्रा यहाँ तक पहुँच गई, मार्जिन तक ये पहुँच गई दो वर्टिब्रा इसके, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा कि ये जो होते हैं डिस्क में भी उसको न्यूट्रिशन नहीं सप्लाई हो पाएगा, क्योंकि यहाँ की ब्लड सप्लाई भी अब क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, यानी कि अल्टर्ड हो जाएगी, ठीक है। तो जो ग्रेनुलो जो ग्रेनुलोमेटस इन्फ्लामेटरी रिजल्ट्स के वजह से क्या होगा, erosion of the margin of this vertebra, तो जो इसकी जो मार्जिन होती है वो इरोजन हो जाएगी। इरोजन का मतलब क्या होता है कि मतलब यहाँ पर डिस्ट्रक्शन हो जाएगा सेल में, जो यहाँ की जो सेल होती है वो आ, वो डिस्ट्रॉय हो जाएँगी, ठीक है। जब धीरे धीरे इन्फेक्शन बढ़ता जाएगा तो ये और इंक्रीज होती चली जाएगी, तो जहाँ पे ये जो सेल होती है इसकी वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, कहने का मतलब, ठीक है। तो जो मार्जिन होती है जो वर्टिब्रा की, वो उसमें क्या होगा, इरोजन हो जाएगा। और, और ये जो डिस्क होती है, ये जो डिस्क होती है इंटरवर्टिब्रल जो डिस्क है, उसको क्या नहीं मिल पाएगा, न्यूट्रिशन सप्लाई नहीं हो पाएगा, तो उससे वो क्या हो जाएगी, डीजनरेट हो जाएगी और कंप्लीट डिस्ट्रक्शन उसका हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए, nutrition to the intervertebral disc ceases और लीडिंग डिस्क डिजनरेशन, यानी कि स्टॉप हो जाएगा न्यूट्रिशन उसका, जो डिस्क है, ये जो इनके बीच का जो कुशन का काम करता है ना, इनको हमारे को जो है बैंड होने में हेल्प करना और दोनों वर्टिब्रा को जो, जो भी है उसको फ्रिक्शन से प्रिवेंट करना, इंजरी से प्रिवेंट करना, ये सारा चीज़ें का काम बहुत इसका काम रहता है, हमारे मूवमेंट में हेल्प करना। तो वो जब इसको नहीं मिल पाएगा तो ये डिस्क को, अ, कोई न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, स्टॉप हो जा रहा है, तो वहाँ पे उसका क्या हो जाएगा, डिजनरेशन हो जाएगा और कम्प्लीटली वो डिस्ट्रक्ट हो जाएगी, ठीक है, तो मतलब डिस्ट्रॉय हो जाएगी। उसके बाद क्या होगा, जो weakening of the, uh, tubercle body of the vertebra, तो ये जो ट्यूबरकल बॉडी है वर्टिब्रा की, ट्यूबराक्यूलर जो ये, अ, ट्राबिक्यूलर जो बॉडी होती है जो उसको स्टैंड करती है, जो इस तरीके से बॉडी जो बना रही है, वो क्या हो जाती है, एक तरीके से वीक हो जाती है, ठीक है। और बॉडी जब और क्या हो जाएगी, कोलैप्स हो जाएगी, कोलैप्स ऑफ द वर्टिब्रा। और ये जो जो ये वर्टिब्रा होते हैं वो आपस में कोलैप्स, कोलैप्स हो जाएँगे, यानी कि वहाँ पे से वो ये हट जाएगा डिस्क, अब ये डिस्ट्रॉय हो गया, अब ये यहाँ पे से ये कोलैप्स हो जाएँगे, ठीक है। इनके जो पार्टिकल्स जो होते हैं वो कोलैप्स होना स्टार्ट हो जाते हैं और उसके बाद लीड करता है ये पॉट्स डिजीज़ को, ठीक है। फिर ये यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे से फिर ये इस तरीके से कोलैप्स होते जा रहे हैं, फ्यूज़न हो जाएगा और यहाँ से डिस्क तो अब बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है, ये डिस्ट्रॉय होते जा रहे हैं, इसकी बोन यहाँ से जो फ्रिजाइल हो जाएगी और इसके जो पार्ट डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, यानी कि जो वर्टिब्रा बॉडी का जो ट्रेबिकुलर बॉडी के जो वीक होने के कारण वर्टिब्रा जो होती है वो कोलैप्स हो जाती है, ठीक है। यानी कि जो उसके जो टिश्यू होते हैं, ट्रेबिकुलर बॉडी का मतलब जो, जो स्मॉल स्मॉल जो टिश्यू होते हैं, माइक्रोस्कोपिक जो टिश्यू होते हैं वो भी क्या हो जाते हैं, वीक हो जाएँगे और उसके वजह से जो वर्टिब्रा जो होती है वो कोलैप्स हो जाएगी और क्या करेगी, पॉट्स को लीड करेगी, पॉट्स डिजीज़ को। ओके, तो इतना तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखते हैं इसके टाइप्स। बेटा थोड़ा सा लेंदी भी हो जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपको नोट्स भी प्रोवाइड हो रहे हैं, थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ा तो हो सकता है थोड़ा लेंदी हो जाए। तो जो पैराडिस्कल है वो अब ऐसे समझ लीजिए आप, तो पैराडिस्कल जो है देखिए उसमें क्या होता है, तो जो कंटीजियस एरिया होते हैं टू एडजेसेंट के, तो ये जो दो एडजेसेंट होती हैं इनका जो मतलब जॉइनिंग होता है, जो जॉइनिंग प्लेस होता है वहाँ पे जो इनके जो बॉर्डर लाइन होता है वहाँ पे तक का जो होता है इन्फेक्शन पहुँच जाता है और उसमें क्या होता है इंटरवर्टिब्रल डिस्क भी जो होती है वो इन्फेक्टेड हो जाती है ये वाले में, पैराडिस्कल में, ठीक है, ये पैराडिस्कल में। और ये होता है नंबर वन वाला। फिर हो गया सेंट्रल। सेंट्रल में क्या होता है, इसमें बीच में होगा इसमें ना, in this, in this the single body vertebra is affected, यानी कि एक सिंगल बॉडी अफेक्टेड हो रही है इसमें, ठीक है। और एंटीरियर बेटा मैंने पहले ही आपको उसमें दिखाया था एनाटॉमी में, ये एंटीरियर पार्ट है और ये पोस्टीरियर पार्ट है, ठीक है। तो जो एंटीरियर पार्ट होता है उसमें क्या होता है, इस टाइप में, in this type of infection जो होता है लोकलाइज Localize to the anterior part of the vertebra. तो यहाँ पे ये एंटीरियर पार्ट में पहुँच जाता है, ठीक है, जो भी इन्फेक्शन है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की वजह से। और ये जो पोस्टीरियर पार्ट होता है यहाँ पे जब पहुँचता है तो इसको पोस्टीरियरली टाइप बोलेंगे। तो in this type of posterior complex of vertebra are affected. तो यहाँ जो पोस्टीरियर पार्ट की जो वर्टिब्रा होती है वो अफेक्टेड इसमें हो जाती हैं। ओके, फिर इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन अगर हम देखें तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में इतना सब कुछ हो रहा है तो सबसे ज़्यादा उसमें क्या हो जाएगा, पेन हो जाएगा। और जहाँ पर भी है ये देखिए आप, अब यहाँ पर ये इस तरीके से ये इतना ज़्यादा अंदर काम चल रहा है, प्रॉब्लम आ रही है, तो पेन तो होना ही है, बॉडी में चेंजेज आना है, पेन होगा। और स्पाइनल कॉर्ड जो होती है रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, यानी कि मूव नहीं कर पाएगी, बैंड नहीं कर पाएगी। फीवर होगा क्योंकि वहाँ इन्फेक्शन हो रहा है तो फीवर तो होना ही है। नाइट स्वेट होंगे, अनोरेक्सिया होगा, वेट लॉस हो गया, और ठीक है, वेट भी कम होता चले जाएगा, फटीग होगा, थकान जल्दी से लगेगी। और क्या हो जाएगी, जो स्पाइन जो डिफॉर्मिटी हो जाएगी, स्पाइनल जो कॉलम है वो हमारा वीक हो जाएगा और उसमें डिफॉर्मिटी हो जाएगी। डिफॉर्मिटी लाइक दिस, ये काइफोसिस टाइप ऑफ डिफॉर्मिटी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे क्या हो जा रही है, डिस्क उसके ख़त्म होती जा रही है और वर्टिब्रा आपस में क्या हो जा रही है, जब डिस्क ख़त्म हो जाएँगी और वो डिस्ट्रॉय हो जाएँगी तो वो जो होती कोलैप्स होती जा रही है वर्टिब्रा। तो इस तरीके से फिर ये, ये जो नॉर्मल पोजीशन जो होती है उसकी चेंज हो जाती है और काइफोसिस को कॉज करेगी। मसल्स वास्टिंग हो जाएगी, ठीक है, एंड पैरा वर्टिब्रल स्वेलिंग हो जाएगी, मे बी सीन उसमें देखने को मिलेगा। नमनेस होगा, पैरेस्थीसिया होगा, मसल्स वीकनेस होंगी इन द लेग और स्पाइनल उसमें, ठीक है, और स्पाइनल जो ये हो, स्पाइनल एब्सिस भी हो सकता है वहाँ पे, को pre and paravertebral and lumbar abscess भी हो सकता है फॉर्म, ठीक है। कोई भी अगर वहाँ पर इस तरीके का इन्फेक्शन कैच हो गया, अगर उसका टाइम से ट्रीटमेंट ना किया जाए तो एब्सिस कॉज भी हो सकता है, ठीक है। और उसके बाद हो गया उसमें patient tend to assume protective, मतलब पेशेंट क्या करते हैं, अपराइट पोजीशन को होल्ड करके रखते हैं, स्टिफ पोजीशन हो जाती है उनकी, क्योंकि उनको बेंड करने में क्या होता है, पेन होता है, तो वो उनको जिसमें जितना ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है वो उसी पोजीशन को ज़्यादा अडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है। और सोसस एब्सेस हो जाएगा, यानी कि जो मसल्स होती है, ये तो आपको पता ही होगा, जो ये मसल्स होती है, सोसस मसल जो होती है हमारी, ये हमारी जो होती है ये मसल्स ऑफ लोअर बैक की होती है ना, तो वो क्या हो जाती है, उसमें भी एब्सेस होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है, अगर उसको टाइम से ट्रीटमेंट ना मिले तो, ठीक है। May present as the lump, यानी कि लंप मतलब वही हो गया कोई फोड़ा टाइप का, कोई मतलब मांस का जो वो होता है था मल्टीपल जो ग्रोथ होती है मांस की, तो lump in the groin and resemble, तो यहाँ पर अगर ये होगा तो ये एब्सेस कॉज कर सकता है। और कंप्रेसिव माइलोपैथी हो सकती है, ठीक है। कम, जो कंप्रेसिव माइलोपैथी का मतलब हो गया जो न्यूरो, न्यूरोलॉजिकल जो डिफिशिट, जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम आती है related to the spinal cord, तो उसको बोलते हैं कंप्रेसिव माइलोपैथी। बोन नेक्रोसिस हो सकती है, मैंने जैसे बताया आपको कि उसमें मतलब बोन जो होती है वो डेड हो सकती है, उनके टिश्यू जो डेड हो जा होते चले जाते हैं तो बोन जो होती है वो डिस्ट्रॉय होती चली जाती है और ऑस्टियोमाइलाइटिस भी कॉज होता है, inflammation of the in the bone, ठीक है। फिर इसका हमने ये भी देख लिया। अब हम देखते हैं डायग्नोसिस कैसे करेंगे। कंप्लीट हिस्ट्री लेनी पड़ेगी जिसमें कि पूरा टीबी वगैरह के बारे में कोई है तो कलेक्शन प्रीवियस हिस्ट्री में अगर फैमिली में किसी को है, एनवायरमेंटल हिस्ट्री कैसी कैसी जगह पे रहते हैं और प्रीवियस कोई एक्सपोजर है या वहाँ पे कभी कोई टीबी वाले पेशेंट के साथ या उनकी केयर वगैरह करी, ये सारी हिस्ट्री में लेना पड़ेगा। फिजिकल एग्जामिन करना पड़ेगा जिसमें कि उनका पॉस्चर देखना पड़ेगा, स्पाइन का काइफोसिस वगैरह, स्पाइन कोई डिफॉर्मिटी है तो, और कंप्लीट ब्लड टेस्ट लेना करना पड़ेगा, ठीक है। और एक्सरे करना पड़ेगा उनका ताकि वो स्पाइन की देख पाए, lesion in the spine cord और कुछ भी उसका शेप वगैरह। और उसमें सी एस एफ टेस्ट भी करना पड़ेगा to to find out the mycobacterium TB, ये क्योंकि वहाँ की प्रॉब्लम है तो ये ज़रूर उसमें देखने को मिलेगा। और ट्यूबरकुलिन टेस्ट भी करना पड़ेगा, यानी मोंटोक्स टेस्ट आपको पता ही है, अगर ये ये पॉजिटिव आता है तो it's mean वहाँ पे पेशेंट को है प्रॉब्लम। सीटी स्कैनिंग करानी पड़ेगी, एमआरआई कराना पड़ेगा, ये सब आपको मालूम ही है। And radio nuclear nucleoside scanning करानी पड़ेगी, ये सब चीज़ उसकी करानी पड़ेगी। डायग्नोस्टिक्स में फिर यही है, एलाइजा टेस्ट भी आप लिख सकते हैं उसमें, ठीक है। एलाइजा टेस्ट हो गया और ये जो होता है कंप्लीट ब्लड टेस्ट हो गया, सीपीआर हो गया और सॉरी पीसीआर हो गया, मॉन्टॉक्स टेस्ट हो गया और ये सारी चीज़ें उसको करानी पड़ेंगी, कल्चर वगैरह, तो ये हो गया। फिर कॉम्प्लिकेशन में देंगे वर्टिब्रल कोलैप्स जो होती है, वर्टिब्रल जो कोलैप्स रिजल्टिंग इन काइफोसिस, यानी कि जब वर्टिब्रल कोलैप्स हो जाएगा तो मैंने बताया काइफोसिस कॉज हो जाता है, जैसे मैंने अभी डायग्राम में भी दिखाया था। स्पाइनल कॉर्ड अगर अब जैसे कोलैप्स होते जाता है तो स्पाइनल कॉर्ड क्या होगी, कंप्रेस हो जाएगी, क्योंकि जब वो अपनी जगह से हटते जा रहे हैं और डिस्क निकलती जा रही है और वो क्या हो रहे हैं आपस में वहाँ पर डिस्ट्रॉय होते जा रहे हैं, तो उसका शेप चेंज हो रहा है। तो शेप जो होता है सीधे से वो जो होता है हल्का सा एस होता है ना, जो उसका नॉर्मल पोजिशन होती है वो हल्की सी एस होगी, ऐसे ऐसे होगा, तो वो बहुत ज़्यादा यूँ करके हो जाएगा। तो जब क्या इस तरीके से होगा तो स्पाइनल कॉर्ड क्या होगी, प्रेस होगी, साइनसिस फॉर्मेशन होगा। साइनसिस का मतलब होता है कि जो हॉलो एक कोई यानी कि hollow space in the body कहीं पर भी ना, तो एबनॉर्मल ओपनिंग टाइप की जो होती है उसको बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि अब वहाँ एब्सिस हो रहा है और बोन हट रही है, डिस्ट्रॉय हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो साइनस तो होना ही है। और पैराप्लीजिया हो जाएगा। पैराप्लीजिया में जो होता है इसको पॉट्स पैराप्लीजिया भी कहते हैं, क्योंकि वो किसके वजह से हो रहा है, Pott's Spine की वजह से, इसको पॉट्स पैराप्लीजिया भी कहते हैं। पैराप्लीजिया तो मतलब आपको मालूम ही है कि impairment of motor and sensory function जो होता है वो इम्पेयरमेंट हो जाता है उसका मोटर एंड सेंसरी फंक्शन का ऑफ the lower extremities में। Okay, then the medical management में एंटी ट्यूबरक्लोसिस मेडिकेशन देनी पड़ेगी, आइसोनाइजाइड और रिफाम्पिसिन, मतलब जो भी नाम है सारे आप लिख सकते हैं एंटी ट्यूबरक्लो ट्यूबरक्लोसिस मेडिकेशन के। और ये जो होती हैं ये सारे नेम है इसके, इसके अंदर आती हैं। और ये आप देख लीजिए इसमें एक चार्ट है जो कि आइसोनाइजाइड जो होती है वो फाइव एम जी पर बॉडी के वेट, वेट के हिसाब से three hundred M G dose उसको देनी पड़ेगी इस, इतनी तक का उसकी डोज होगी। Rifampicin ten M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से थ्री हंड्रेड देनी पड़ेगी। इथेम्ब्यूटॉल हो गया, ये सारी मेडिकेशन आप देख लीजिएगा। उसके बाद है इसमें मेडिकल मैनेजमेंट क्या होता है कि सबसे पहले तो बेड रेस्ट होगा, क्योंकि उसको कंफर्टेबल पोजीशन देनी पड़ेगी। एंटी ट्यूबरक्लोसिस थेरेपी दे रहे हैं, उसको बेड रेस्ट दे रहे हैं तो उसको उसको जो होता है सफिशिएंट जो है बेड रेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि उसको पेन भी हो रहा है, ठीक है। और बेड रेस्ट उसमें जो होता है advice four to six weeks तक करना देना है, till the pain in and spasm disappear, जब तक कि उसका स्पाज्म और जो पेन होता है वो डिसअपियर ना हो जाए और जनरल हेल्थ उनकी इम्प्रूव ना हो जाए। और मेडिकल मैनेजमेंट में ही इमोबिलाइज अफेक्टेड जॉइंट, और जो भी इमोबिलाइजेशन करना, ज़्यादा मोबाइल उनको एक्टिव नहीं रहना, हैवी वेटिंग नहीं करनी, हैवी लिफ्टिंग नहीं करनी है, ब्रेसेस का यूज़ करना है। जैसे कि आपने देखा होगा कि कुछ ब्रेसेस होती हैं जैसे कि टीथ के लिए होती है, उसी तरीके से कमर वगैरह के लिए भी होती है, उनका यूज़ करना है ताकि उनको आराम हो। न्यूट्रिशंस डाइट लेनी है उनको, उसमें उनको ऐसा बताना है कि हाई प्रोटीन डाइट लेनी है ताकि उनका जो भी इन्फेक्शन वगैरह जो है वो उसमें उनको हेल्प मिल पाए स्ट्रांग बनने के लिए उनका immune system. Drainage of abscess, अगर कोई, मैंने बोला था ना आगे कि ड्रेनेज भी हो सकता है, तो उसमें अगर कोई लाइपोमा वगैरह बना है तो ड्रेनेज होगा, तो एब्सेस है तो उसको पक्का है कि ड्रेन करना पड़ेगा और फिजियोथेरेपी के लिए उनको एडवाइस करना पड़ेगा। और जो सर्जिकल मैनेजमेंट में इसमें अगर मेडिकेशन से उनको नहीं मिला है पॉट डिजीज़ में आराम, तो न्यूरोलॉजिकल डिफिसिट वाली उनकी हिस्ट्री देखनी पड़ेगी, पैराप्लीजिया ये सब देखना पड़ेगा, और स्पाइन डिफॉर्मिटी है वो भी देखनी पड़ेगी, पेन देखना पड़ेगा। अगर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं हो रहा मेडिकल थेरेपी देने के बाद भी, तो फिर काइफोसिस वगैरह भी हो रही है, बढ़ती जा रही है प्रोग्रेसिव ऑफ the kyphosis, तो फिर उसको सर्जिकल ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। तो इसमें जो है अगर ये एब्सिस है, paraspinal abscess, to take the neurology जो नॉन डायग्नोस्टिक, नॉन अगर आप इसमें क्या कर रहे हैं, नॉन डायग्नोस्टिक पिकुल जो होता है परक्यूटेनियसली निडल को आप क्या करेंगे उसके अंदर उससे निडल से बायोप्सी लेके उसको सैंपल के लिए भेजना पड़ेगा। तो अगर ये पूरी सर्जरी करने से पहले एक बार ये सब करके देखना होगा, अगर वो पॉजिटिव है मतलब कि है ही, उसको कंफर्म हो गया और उसका पॉस्चर ख़राब होते ही चले जा रहा है और जो डिजीज़ है वो ज़्यादा डेंजर मतलब सीवियर फॉर्म में हो रही है, तो फिर सर्जिकल में ही उसका करना पड़ेगा, सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है लास्ट में। तो सर्जिकल डिकम्प्रेशन होगा जिसमें कि जो रिचर्ड्स जो जो रिचर्ड्स इंट्रामेडुलरी जो हिप स्क्रू होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं इसमें, जो कि वो बोन हीलिंग में हेल्प करते हैं। और जो कुंचर नेल एंड जो ऑस्टिन मूरे इंट्रामेडुलरी रॉड होती है वो भी यूज़ की जाती है, वो भी क्या करती है बोन को हीलिंग में हेल्प करती है। और थोरेसिक स्पाइनल फ्यूज़न किया जाता है इसमें, जिससे कि क्या होगा कि जो डिकम्प्रेशन है उसका वो उसको आराम, और ये जो हमेशा एंटीरियर डिकम्प्रेशन स्पाइन फ्यूज़न किया जाता है इसमें, ठीक है। Then laminectomy की जाएगी, एक दो नाम और देख लीजिए। लेमिनेक्टमी करेंगे तो जिसमें कि जो लेमिना होगी उसको रिमूव करेंगे, मतलब ठीक है, एक्टमी में तो रिमूव होगा, और जो ऑटमी होती है, ये देखिए नीचे फिफ्थ नंबर में ऑटमी भी है, तो ऑटमी में क्या होगा, पार्शियली रिमूव करेंगे, उसमें पूरी तरीके से तो नहीं करेंगे, लेमिना को पार्शियली रिमूव करेंगे। और anterior radical focal debridement also done, मतलब कि एंटीरियर साइड से उसका अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम है तो कुछ डिब्राइडमेंट भी कर सकते हैं। डिब्राइडमेंट का मतलब होता है उसकी, उसको क्लीनिंग करना, उनको, उनको मतलब क्यूरेट करना और आ, मतलब डायलेट एंड क्यूरेट करना। क्यूरेट, क्यूरेशन का मतलब हो गया कि एक तरीके से वॉशिंग करना, कि जो भी इम्पेयरमेंट है वहाँ पे उसको वॉश करना, उसको आउट करना, और इस तरीके का काम होता है, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से आप समझ सकते हैं। ओके, देन नर्सिंग मैनेजमेंट में तो यही है कि नर्सिंग मैनेजमेंट क्या है कि acute pain related to inflammatory process. अब देखो इसमें ये नर्सिंग डायग्नोसिस भी है जिसमें कि आपको हेल्प मिलेगा कि पेशेंट को क्या करना है कि अगर acute pain related to inflammatory, तो सबसे पहले तो पेन होता है तो उसमें उसको जो होता है असिस्ट करना पड़ेगा, level of pain, provide comfort devices देने पड़ेंगे, उसको कंफर्ट पोजीशन देनी पड़ेगी और उसको बोलना पड़ेगा कि वो हार्ड जो बेड होता है उसको यूज़ करे, एनाल्जेसिक देने होंगे उसको और उसकी पोजीशन को चेंज करते रहना पड़ेगा, फ्रिक्वेंटली इनकरेज करना पड़ेगा उसको, और प्रोवाइड वार्म और मॉस्ट कॉम्प्रेस के लिए भी दे सकते हैं, ठीक है। और फिर डिस्टर्ब बॉडी इमेजेस में हो जाएगा तो इस अगर ऐसे वाली प्रॉब्लम है तो उसको क्या करना पड़ेगा, पेशेंट को जो है उसको अपना वर्बलाइज फीलिंग देनी पड़ेगी उसको, पेशेंट को आ, मतलब साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना है और उसको ब्रेसेस का यूज़ करने के लिए बोलेंगे और उसके जो मेंबर्स होते हैं उसको उसके साथ रहने के लिए एडवाइस करेंगे ताकि उसको सपोर्ट देते रहें और उसको बोलेंगे कि वो अपना ट्रीटमेंट को प्रॉपरली ले, ठीक है। देन सेल्फ केयर डिफिसिट में क्या, अगर पेशेंट अपनी सेल्फ केयर नहीं कर पा रहा है तो उसके रिलेटिव को वहाँ पे पर, पर रखना है और उसको स्पंज बाथ हो गया और माउथ केयर, आई केयर, जितने भी मतलब डेली एक्टिव जो जो भी एक्टिविटी होती है, जो भी डेली नीड्स होती हैं, अगर वो नहीं कर पा रहा है तो उसको इसमें असिस्ट करना पड़ेगा उसके लिए और उसको प्रोवाइड बैक केयर भी देनी पड़ेगी उसको। और पेशेंट को क्या करना पड़ेगा, टू आवरली उसको पोजीशन उसकी चेंज करनी पड़ेगी ताकि किससे होगा, for prevention of pressure ulcer. Okay, then impairment physical mobility, जो इम, जो इम्पेयर्ड फिजिकल मोबिलिटी में क्या करना पड़ेगा कि पेशेंट को क्या करना पड़ेगा कि असिस्ट करना पड़ेगा उसको वॉकर के लिए और व्हील चेयर वगैरह एडवाइस करनी पड़ेगी और उसको असिस्ट करना पड़ेगा ताकि वो क्या कर सके उसमें अब उसको यूज़ कर पाए, ताकि क्योंकि वो फिजिकल उसकी जो होती है वो इम्पेयर्ड हो गई है मोबिलिटी, तो मोबाइल का उसको असिस्ट करना पड़ेगा और इनकरेज करना पड़ेगा कि एम्बुलेशन के लिए उसको इनकरेज करना पड़ेगा कि ताकि वो according to comfort level of patient उसको हम जितना भी वो कर पाए उसके लिए हम उसको एडवाइस करेंगे एम्बुलेशन के लिए। ओके, देन होम केयर में आप उसको पॉट्स एडवाइस कर देंगे। पॉट्स का मतलब हो गया पी फॉर Patient should be reminded, reminded to attach, मतलब उसको आपको अटेंड करना पड़ेगा चेकअप के लिए, यानी कि उसको रिमाइंड करना है कि टू फॉलो अप, फॉलो अप। तो यहाँ पे क्या करना है, पी फॉर पेशेंट हो जाएगा, जो कि उसको रिमाइंड करना है कि अटेंड करे अपना चेकअप को, मतलब वो आता रहे, फॉलो अप कराता रहे। और ओ फॉर ऑर्थोपेडिक सेंटर में ही जाए, कहीं इधर उधर ना जाए, क्योंकि ये बोन से रिलेटेड प्रॉब्लम है और करना पड़ेगा इसमें ऑर्थोपेडिक सेंटर में ले जाके ट्रीटमेंट देना पड़ेगा उसको। टी फॉर ट्रीटमेंट हो जाता है और, अ, टी फॉर टाइमली मैनर हो जाएगा, यानी कि टाइम से देना, गुड मैनर में लेना है, मतलब कि टाइमली और, अ, प्रॉपरली लेनी है। और, अ, एस फॉर हो गया कि, अ, कोई भी sight any symptom other than usual, अगर कोई भी नॉर्मल से यूजुअल से कोई अदर सिम्टम दिख रहे हैं तो रिपोर्ट टू फिजिशियन, उसको क्या करना है, फिजिशियन, फिजिशियन को रिपोर्ट करना है। तो इसमें आप एडवाइस में उसको होम केयर में पॉट्स ही एडवाइस करेंगे। एंड इसमें जो प्रिवेंटिव मेजर हो गया उसमें क्या करना है कि early detection to the condition, तो सबसे पहले तो अर्ली डिटेक्शन करनी कंडीशन की, ताकि ट्रीटमेंट उसको मिल पाए प्रॉपरली टाइम से और जो भी प्रॉब्लम है वो प्रिवेंट हो जाए कॉम्प्लिकेशन। और उस क्या करना है कि जो भी केस है उसको फाइंड आउट करना है, फॉलो करना है, करना है और contact to help to control infection, और उसको क्या करना है, अ, उसके जो ताकि जो भी इन्फेक्शन है उसको कंट्रोल हो पाए, तो उसको find out and follow up of known contacts can help to control infection. And, uh, जो उसकी जो होती है periodic skin testing, uh, for children, uh, for tuberculosis, अगर ट्यूबरक्लोसिस वाली प्रॉब्लम है तो स्किन टेस्ट करना है, जैसे मैंने मॉन्टॉक्स टेस्ट वगैरह बताया था। और प्रोफाइलेक्टिक एंटीबायोटिक वगैरह देनी है, एंटी ट्यूबरक्लोसिस देनी है उसको, जो कि मैंने बताया था उसका एक पूरी एक किट होती है, अ, वो उसको प्रोवाइड करवानी है, टाइमली उसको बताना कैसे देना है। और उसको हाई रिस्क जो, अ, इसको जो होता है those who have high risk of TB, जो हाई रिस्क ऑफ टीबी के जो, अ, रहते हैं, हाई रिस्क में है जो, उनको एंटी ट्यूबरकुलस जो ड्रग होती है वो प्रॉपरली प्रोफाइलैक्टिक के तौर पे उनको देनी चाहिए, वो तो डॉक्टर ही उन्हें एडवाइस करेंगे। और advise patient and family member to take continue treatment, वो कंटिन्यू करें इस ट्रीटमेंट को, और जब तक कि उसको क्या ना करें until doctor order to discontinue, जब तक कि डॉक्टर उसको डिसकंटिन्यू कर रहा तो कंटिन्यू करें। और गिव हेल्थ एजुकेशन देनी है उसको, अ, पेशेंट को, और ये जिसमें कि गुड सैनिटेशन और एनवायरनमेंट वाली। तो thank you guys for watching this, um, video and, uh, please do like share comment and subscribe this channel. और जो भी कोई नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं, तो मैं उसमें नोट्स दूंगी। आप कमेंट्स में बता सकते हैं किसमें आपको चाहिए, तो मैं उसी में वीडियो अपलोड कर दूंगी। तो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि आप भी इसका फ़ायदा उठाएं और इसी तरीके से आपको नोट्स प्रोवाइड होते हैं जो आपके मतलब के हैं ले लीजिए, जो आपके मतलब के नहीं उसको स्किप कर लीजिए। Okay bye, good bye, take care.